सेंट्रल नारकोटिक्स की सख्ती, रूट बदलकर मणिपुर से जोधपुर ले जा रहा था पैंसठ किलो अफीम, गिरफ्तार। नमस्कार, देखिए मंदसौर की विशेष खबर। अफीम तस्करी में पुलिस ने एक आरोपी को गिरफ्तार किया है, उससे पैंसठ किलो अफीम जब्त की। सेंट्रल नारकोटिक्स की सख्ती के चलते आरोपी इस बार रूट बदलकर मणिपुर से जोधपुर जा रहा था। इससे पहले उसने दो हज़ार उन्नीस में भी अफीम ले जाने का प्रयास किया था, उस समय यह फरार हो गया था। आरोपी को रविवार को कोर्ट में पेश किया, जहां से दस दिन की रिमांड पर सौंपा। SP Anurag sujaniya ने बताया, मुखबिर की सूचना पर महू नीमच हाईवे स्थित दस नंबर नाके पर नाकाबंदी की। इस दौरान बांस से भरा दस चक्का ट्रक आर जे तरतालीस जी ए पाँच पाँच आठ दो को आते देख पुलिस ने रोकने का प्रयास किया। इस पर ड्राइवर तेज गति से निकल गया। पुलिस ने ट्रक का पीछा कर रोका और तलाशी ली। इस दौरान केबिन में बनी स्कीम में तेरह पैकेट में रखी पैंसठ किलो अफीम मिली। पुलिस ने अफीम सहित ट्रक को जब्त करते हुए जम्बेश्वर नगर काचबनियों की ढाणी लोहावट थाना लोहावट जिला जोधपुर निवासी आरोपी श्रवण कुमार पिता किशन राम विश्नोई को गिरफ्तार किया है। आरोपी ने पुलिस की पूछताछ में बताया कि वह पिछले कई सालों से पूर्वोत्तर राज्यों से अफीम लाकर राजस्थान में बेच रहा है। ट्रक का मालिक भी आरोपी स्वयं है। पुलिस ने मामले में केस दर्ज कर जांच शुरू की है। रविवार को आरोपी को कोर्ट में पेश किया गया, जहां से उसे दस दिन की रिमांड पर सौंपा है। पुलिस के अनुसार आरोपी पूर्व में भी उत्तर पूर्वी में अलग अलग मात्रा में स्कीम बनाकर अफीम लाता रहा है। दो हज़ार उन्नीस में एक इनोवा कार जिले की दलोदा पुलिस ने पकड़ी थी। उस समय आरोपी श्रवण कुमार मौके से फरार हो गया था। टी आई अमित सोनी ने बताया, इन दिनों सेंट्रल नारकोटिक्स की टीम सक्रिय होने के चलते आरोपी ने इस बार रूट बदलकर तस्करी की योजना बनाई। चूंकि पूर्व में भी इस रूट से निकल चुका है, इसीलिए वह यहां से परिचित था। अधिक जानकारी के लिए देखते रहिए हमारे साथ एमपी सेवन न्यूज़।